हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने परिवार career update by engineer में। मैं हूं Ranjan raj. उम्मीद करता हूं आपसे बेहतर होंगे, स्वस्थ होंगे, अपनी तैयारी को बेहतरीन तरीके से कर रहे होंगे। तो दोस्तों आज हम लोग जोरदार तरीके से, शानदार तरीके से शुरू कर रहे हैं diesel mechanic, या अगर आप एमएमबी के छात्र हैं, मोटर मैकेनिक व्हीकल के छात्र हैं, तो एक शानदार प्रश्नों की श्रृंखला आज से हम लोग शुरू कर रहे हैं। इस श्रृंखला में जो मेन फोकस किया गया है, हालांकि ये जो प्रश्न है सभी एग्जाम से में आते हैं, कॉमन है, लेकिन जो मेन फोकस किया गया है वो आने वाली वैकेंसी RRB, ALP और Technician पर किया गया है। क्यों? क्योंकि पिछली बार ट्रेड में बहुत बच्चे फेल हुए थे और ट्रेड सिर्फ क्वालिफाई करना है, ठीक है भाई। तो आप थोड़ा बहुत भी धीरे धीरे भी पढ़ते रहोगे तो आप आराम से पास हो जाओगे RRB, ALP और Technician में। तो उसी लिए आज हम लोग मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की श्रृंखला शुरू कर रहे हैं विथ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। यहां पर कुछ, कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी जो परीक्षाओं में पूछे गए हैं ALP या Technician या अन्य रेलवे के एग्जाम में, उन सभी को मैंने सम्मिलित करने का प्रयास किया है और एक बेहतरीन एक्सप्लेनेशन के साथ हम लोग इस प्रश्नों को कर रहे होंगे। उसके पहले अगर आप भाई थियरी पढ़ना चाहते हैं तो हमारा बैच जो है स्टार्ट हो चुका है, रजिस्ट्रेशन 6 फरवरी से जो क्लासेस हैं वो शुरू हो जाएंगी, ठीक है। 6 फरवरी से हमारी जो ऐप है, ऐप का नाम है career update by engineer, same to same जो हमारे चैनल का नाम है वही हमारे एप्लीकेशन का भी नाम है। वहां पर क्लासेस 6 फरवरी से शुरू हो जाएंगी। रजिस्ट्रेशन स्टार्ट है, अगर आप ज्वाइन होना चाहते हैं तो हो जाइएगा 6 फरवरी से पहले पहले, ठीक है। अगला है मोटर मैकेनिक व्हीकल का भी बैच है, सेम बहुत ही कम प्राइस में, तो जो मोटर मैकेनिक व्हीकल के बच्चे हैं वो भी ज्वाइन हो सकते हैं। अब आइए बढ़ते हैं हम लोग पहले प्रश्न की तरफ। पहला प्रश्न क्या कह रहा है भाई आपसे? पहला प्रश्न ये कह रहा है, पहला प्रश्न क्या कह रहा है कि टू स्ट्रोक आंतरिक दहन इंजन में दूसरा निचला स्ट्रोक होता है। तो आपको बताना है क्या होता है, पावर तथा एग्जॉस्ट, सक्शन, कंप्रेशन, पावर। इधर इंग्लिश में भी लिख दिया हूं, तो जो इंग्लिश वाले बच्चे रहेंगे वो पढ़ते चलेंगे अपना प्रश्न इंग्लिश में, क्योंकि दोनों प्रश्न पढ़ूंगा तो ज्यादा समय लगेगा, ठीक है। तो यहां पर क्या है, दो स्ट्रोक आंतरिक दहन इंजन में दूसरा निचला स्ट्रोक होता है, तो यहां पर क्या हो जाएगा, पावर तथा एग्जॉस्ट। अब आप कहोगे सर कैसे, थोड़ा सा हमको इसके बारे में बता दीजिए। तो आओ भाई हम लोग थोड़ा सा देख लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं टू स्ट्रोक इंजन की, ठीक है। टू स्ट्रोक इंजन की अगर बात करें, टू स्ट्रोक इंजन, तो मैं आपसे कहूं भाई कि टू स्ट्रोक इंजन की जो खोज तो ऐसे गूगल में बहुत दिखाता है कि इसने की, उसने की, तब की, अब की, लेकिन मेरे हिसाब से जो सही डाटा है वो मतलब बनाया, खोज तो नहीं कर सकते क्योंकि इंजन बनाया होगा, तो किसने बनाया भाई, किसने बनाया इंजन? 1878 में बनाया किसने? डुगेल्ड क्लर्क, डुगेल्ड, ठीक है, इंग्लिश में इनका जो भी नाम हो इंग्लिश में ही लिख देता हूं, ठीक है। किसने बनाया दोस्त? डुगेल्ड Clerk and Carl Benz, ठीक है। किसने बनाया? कार्ल बेंज ने बनाया, ठीक है, 1878 में। अब देखिए टू स्ट्रोक इंजन की खास बात क्या होती है भाई? टू स्ट्रोक इंजन की खास बात यह होती है, सभी को गुड मॉर्निंग मेरे दोस्त, सभी को गुड मॉर्निंग, सभी को हाथ जोड़ के नमस्ते। आइए इधर अब क्लास में फोकस करते हैं, ठीक है। चलिए अब देखिए क्या है कि अगर 1878 में डुगेल क्लर्क और कार्ल बेंज ने किया, अब इसके बाद टू स्ट्रोक इंजन की खासियत क्या है, यानी कि इसमें, इसमें क्या होता है, इसमें एक ऑपरेटिंग साइकिल, इसमें एक ऑपरेटिंग साइकिल कितने स्ट्रोक में पूरा होता है, तो आप कहोगे दो स्ट्रोक में पूरा होता है, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, टू स्ट्रोक इंजन। एक ऑपरेटिंग साइकिल टू स्ट्रोक में, एक ऑपरेटिंग साइकिल दो स्ट्रोक में क्या होता है, पूरा होता है, इसीलिए इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसीलिए इसको हम लोग बोलते हैं टू स्ट्रोक इंजन। अगर मैं आपसे कहूं भाई कि बता दो जो ऑपरेटिंग साइकिल है ये क्या होता है, ऑपरेटिंग साइकिल क्या होता है, ऑपरेटिंग साइकिल, तो क्या कोई बता सकता है दोस्त ऑपरेटिंग साइकिल क्या होता है? तो क्या कोई हमको बता सकता है, प्यारा भाई प्यारा दोस्त हमारा बता सकता है कि ऑपरेटिंग साइकिल क्या होता है? ठीक है, चलिए अब देखिए यहां पर ऑपरेटिंग साइकिल क्या, जैसे हम भी कोई काम करते हैं डेली तो हमारा कोई ना कोई क्या रहता होगा भाई, रूटीन रहता होगा। जैसे कि अब मैं सुबह उठा, मैं अब सात बजे क्लास लूंगा, फिर मैं दस बजे लूंगा, फिर मैं शाम को आठ बजे भी लूंगा, तो ये मेरा क्या है, एक रूटीन है, यानी कि मेरा एक साइकिल बन गया डेली का। उसी तरीके से इंजन क्या है, जिस प्रोसेस को बार बार फॉलो करता है, बार बार वही चीजें रिपीट करता है, रूटीन, यानी कि इंजन का रूटीन जो होता है वही क्या होता है, उसका ऑपरेटिंग साइकिल होता है। तो ऑपरेटिंग साइकिल में टोटल कितने प्रोसेस हुए, चार प्रोसेस हुए, ठीक है भाई। ऑपरेटिंग साइकिल में टोटल कितने प्रोसेस, चार। पहला आपका हो गया क्या, सक्शन हो गया। दूसरा आपका क्या हो गया, कंप्रेशन हो गया। दूसरा आपका क्या हो गया, कंप्रेशन। तीसरा आपका क्या हो गया दोस्त, तीसरा हो गया आपका एक्सपेंशन। तीसरा आपका क्या हो गया, एक्सपेंशन, या इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, पावर। और चौथा क्या हो गया, चौथा हो गया आपका एग्जॉस्ट। चौथा आपका क्या हो गया, एग्जॉस्ट। तो ये चार प्रोसेस पूरे करने में अगर दो स्ट्रोक में ही पूरा कर लेता है, स्ट्रोक स्ट्रोक सब आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है, अगर दो स्ट्रोक में ही पूरा कर लेता है तो टू, टू स्ट्रोक इंजन होगा, और चार स्ट्रोक में पूरा करता है तो कौन सा इंजन होगा भाई, फोर स्ट्रोक इंजन हो जाएगा। कौन सा इंजन हो जाएगा, फोर स्ट्रोक इंजन। तो अब देखिए, अब हम लोग बढ़ते हैं इसके प्रश्न की तरफ कि प्रश्न क्या पूछा। इतनी चीजें आपने जान ली। अब इंजन में दूसरा निचला स्ट्रोक होता है, यानी कि दो ही स्ट्रोक होंगे, एक पहला होगा एक दूसरा होगा। तो अब आइए हम लोग थोड़ा सा फिगर को देखते हैं। देखिए ये है आपका फिगर, यहां पर कौन सा इंजन है दोस्त, टू स्ट्रोक इंजन है। अब देखिए जब दो ही स्ट्रोक होंगे तो दो ही फिगर बनेगा। अब अगर इसी तरीके से हम लोग चार स्ट्रोक इंजन के बारे में पढ़ेंगे तो वहां पे चार, चार फिगर बनेंगे, चारों स्ट्रोक के अलग अलग।
अब देखिए पहला क्या है, ये जो पहला स्ट्रोक है, पहला स्ट्रोक है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको हम लोग मतलब इसका नाम तो कुछ नहीं है क्योंकि एक ही स्ट्रोक में दो प्रोसेस हैं। तो पहले में पिस्टन आपको देखना है कि कहां से कहां चलता है। तो पहले में पिस्टन चलता है बीडीसी से कहां पर चलता है दोस्त, टीडीसी, ठीक है। कहां पे कहां चलता है, बीडीसी से टीडीसी चलता है। और जब बीडीसी से टीडीसी चलता है तो इसमें दो प्रोसेस होते हैं। बीडीसी से टीडीसी चलने में दो प्रोसेस कंप्लीट होते हैं, कौन कौन से? पहला है आपका suction, suction plus compression, suction plus compression. अब ध्यान से देखिए, इस पहले वाले फिगर को देखिए, यानी कि ये पहला स्ट्रोक है, टू स्ट्रोक इंजन का ये पहला स्ट्रोक है। यहां पे क्या हो रहा है देखिए, पिस्टन कहां से कहां जा रहा है भाई, टीडीसी से, सॉरी बीडीसी से टीडीसी जा रहा है। अब बीडीसी से टीडीसी जाने पर यहां पर देखिए इनलेट पोर्ट ओपन हो गया है। क्या हो गया है, इनलेट पोर्ट ओपन हो गया है। तो यहां से जो चार्ज है, चार्ज क्या होगा, अगर डीजल इंजन होगा तो हमारा सिर्फ और सिर्फ शुद्ध हवा चार्ज के रूप में जाएगा, और पेट्रोल इंजन होगा तो एयर प्लस पेट्रोल का मिश्रण जो है किसके रूप में जाएगा, चार्ज के रूप में जाएगा। अब यहां से देखिए चार्ज अंदर आ रहा है, तो चार्ज जब अंदर आ रहा है तो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, उसी को तो हम लोग सक्शन बोलते हैं, यानी कि सक्शन हो रहा है। और दूसरा, जैसे जैसे पिस्टन ऊपर जाता जा रहा है, यहां पे जो चार्ज पहले से आया हुआ है, पहले से आया हुआ है, वही क्या है, वो संपीड़ित भी हो रहा है। तो पहले स्ट्रोक में क्या हुआ, पहला स्ट्रोक में क्या हुआ भाई, पहले स्ट्रोक में हुआ सक्शन प्लस कंप्रेशन। ये प्रोसेस हुआ किस स्ट्रोक में, पहले स्ट्रोक में, फर्स्ट स्ट्रोक में, पहले स्ट्रोक में, ठीक है। और ये है आपका दूसरा स्ट्रोक। जब यहां पे स्पार्क प्लग द्वारा स्पार्क निकलेगा, पेट्रोल जलेगा, तो जब पेट्रोल जलेगा तो फ्लू गैसेस बनेंगी, जब फ्लू गैसेस बनेंगी तो इस पिस्टन को नीचे की तरफ धक्का देंगी, यानी कि पिस्टन कहां से कहां आएगा भाई, टीडीसी से आएगा बीडीसी। पिस्टन कहां से कहां आएगा, पिस्टन आएगा टीडीसी से बीडीसी, और हमको क्या मिल जाएगी, पावर मिल जाएगी। और जब हमको पावर मिली, नीचे आया तो हमको क्या मिली, पावर मिली, ठीक है। प्लस अब देखो ध्यान से समझो, यहां पे ये इनलेट पोर्ट है, यहां पे एग्जॉस्ट पोर्ट है, यहां पे ट्रांसफर पोर्ट है। आगे जैसे जैसे प्रश्न आएगा मैं डिटेल में डिस्कस करता रहूंगा, घबराना नहीं है। तो अब देखो, जब पहले क्या था, पहले पिस्टन की सहायता से ये एग्जॉस्ट पोर्ट बंद था, लेकिन जैसे ही पिस्टन नीचे आया एग्जॉस्ट पोर्ट ओपन हो गया। जो जली हुई गैसें हैं वो क्या होंगी भाई, वो यहां से बाहर निकल जाएंगी। जली हुई जो गैसें हैं वो क्या होंगी, यहां से बाहर निकल जाएंगी। यानी कि पावर भी मिली और साथ ही साथ क्या हुआ, एग्जॉस्ट भी हुआ। क्या हुआ, पावर भी मिली और साथ ही साथ एग्जॉस्ट हुआ। और ये हमारा कौन सा स्ट्रोक है, ये हमारा है दूसरा स्ट्रोक। ये हमारा क्या है दोस्त, ये है हमारा दूसरा स्ट्रोक। समझ गए? तो यही तो आपसे प्रश्न पूछा है कि यही तो आपसे प्रश्न पूछा है कि टू स्ट्रोक आंतरिक दहन इंजन में दूसरा जो निचला स्ट्रोक होता है, पिस्टन टीडीसी से बीडीसी की तरफ जाता है, तो दूसरा निचला स्ट्रोक क्या होगा? पावर तथा एग्जॉस्ट। यही तो मैंने आपको समझाया भाई, दूसरा निचला स्ट्रोक हो क्या होगा, आज से ही चलेगा दोस्त, आज से ही चलेगा आपका जो फिटर का एमसीक्यू है, आज शाम को आठ बजे से शुरू हो जाएगा, ठीक है। मंडे टू सैटरडे हमारी ये क्लासेस चलेंगी एमसीक्यू वाली, और बाकी एप्लीकेशन का मैंने बता ही दिया, थियरी वहां पर हम लोग पढ़ रहे होंगे और वहां पर हम लोग छह फरवरी से क्लासेस शुरू कर देंगे, रजिस्ट्रेशन स्टार्ट है, ठीक है। चलिए अब अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है और इसकी लैंग्वेज भी क्या है, थोड़ी सी अलग है। अब देखिए यहां पर क्या प्रश्न पूछा, यहां पे पूछा कि भाई टू स्ट्रोक इंजन की अपेक्षा फोर स्ट्रोक इंजन का मूल्य अधिक है क्योंकि, यानी कि यह प्रश्न पूछ रहा है कि टू स्ट्रोक इंजन से फोर स्ट्रोक इंजन अधिक महंगा होता है, ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए होता है, देखो ध्यान से समझो दोस्त, समझने का प्रयास करो, क्योंकि समझोगे तो फिर रटना नहीं पड़ेगा, सिंपल समझो। अब देखो टू स्ट्रोक अगर अलग से अलग से करते हैं, अलग से आपको समझाते हैं, कोई जल्दी तो है नहीं, अभी एलपी की फॉर्म भी नहीं आया तो आराम से पढ़ते हैं। अब देखो अगर बात करें two stroke engine, two stroke engine, तो ये अब देखो टू स्ट्रोक इंजन में क्या हुआ, चार प्रोसेस हुए, चार प्रोसेस हुए, कौन कौन से, सक्शन हो गया आपका, कंप्रेशन हो गया, कंप्रेशन, तीसरा हो गया आपका पावर, और चौथा है आपका एग्जॉस्ट, ठीक है, एग्जॉस्ट। हिंदी में भी लिख दूं क्या, चलो इसको सक्शन को हिंदी में बोलते हैं चूषण, ठीक है, कंप्रेशन को बोलते हैं यहां पर संपीड़न, ठीक है, पावर को बोलते हैं शक्ति, शक्ति स्ट्रोक, और एग्जॉस्ट को बोलते हैं निकास। एग्जॉस्ट को क्या बोलते हैं भाई, निकास। अब देखो टू स्ट्रोक इंजन है, चार प्रोसेस हुए, लेकिन हमको दो स्ट्रोक में क्या मिला, एक पावर स्ट्रोक। देखो यहां पर दो स्ट्रोक में यहां से क्या मिला, एक पावर स्ट्रोक। लेकिन जो फोर स्ट्रोक इंजन है, अगर हम लोग बात करें फोर स्ट्रोक इंजन की, किसकी बात करें दोस्त, फोर स्ट्रोक इंजन की अगर बात करें तो यहां पर भी क्या होगा, यहां पर भी यही प्रोसेस होंगे, सेम टू सेम यही प्रोसेस होंगे, लेकिन हमको चार स्ट्रोक में एक पावर स्ट्रोक मिलेगा। यहां पे क्या मिल रहा है, दो स्ट्रोक में, दो स्ट्रोक में क्या मिल रहा है, एक पावर स्ट्रोक, एक पावर स्ट्रोक, ठीक है। और यहां पर इस इंजन को चार स्ट्रोक चलने पर रहे ट्रेवल करना पड़ा है, चार स्ट्रोक में हमको क्या मिल रहा है, एक पावर स्ट्रोक, एक पावर स्ट्रोक, ठीक है, तो अगर थ्योरेटिकली देखा जाए तो हमको ज्यादा पावर कौन सा इंजन दे रहा है? देखो ये चार बार चल रहा है, चार स्ट्रोक चल रहा है, तब हमको एक बार पावर दे रहा है, और ये दो बार ही, दो स्ट्रोक ही चल रहा है और हमको क्या दे दे रहा है, एक पावर स्ट्रोक दे दे रहा है। तो हमको थ्योरेटिकली ज्यादा पावर कौन दे रहा है? ज्यादा पावर हमको दे रहा है टू स्ट्रोक इंजन। ठीक है, टू स्ट्रोक इंजन हमको क्या दे रहा है दोस्त? ज्यादा पावर दे रहा है, ज्यादा शक्ति दे रहा है। इसके लिए अगर कोई चीज हमको ज्यादा पावर दे रही तो उसको अगर छोटा भी रहेगा तो काम चल जाएगा, जबकि अगर कोई चीज हमको कम शक्ति दे रही है, कम पावर दे रही है, तो उसको हमको क्या करना पड़ेगा, बड़ा बनाना पड़ेगा, तब हम, हम ज्यादा शक्ति ले पाएंगे। यानी कि अगर सेम साइज का, सेम साइज का अगर इंजन हो टू स्ट्रोक भी और फोर स्ट्रोक भी, तो कौन पावर हमको ज्यादा देगा? तो हमको टू स्ट्रोक इंजन ज्यादा पावर देगा थ्योरेटिकली। तो अब देखो यहां पर क्या है कि टू स्ट्रोक इंजन की अपेक्षा फोर स्ट्रोक इंजन का मूल्य अधिक क्यों है? क्योंकि सेम पावर के लिए फोर स्ट्रोक इंजन क्या है, फोर स्ट्रोक इंजन का साइज बड़ा है। अब जब साइज बड़ा होगा तो सिलेंडर बड़ा होगा, पिस्टन बड़ा होगा, तो उसकी जो कॉस्ट है वो बढ़ जाएगी, वो महंगा हो जाएगा। तो यही है ऑप्शन डी। देखिए यहां पर कि चार स्ट्रोक इंजन की तुलना में टू स्ट्रोक इंजन छोटा होता है, क्योंकि टू स्ट्रोक इंजन थोड़ा सा छोटा होता है इसलिए थोड़ा सा सस्ता होता है। और फोर स्ट्रोक इंजन क्या होता है, फोर स्ट्रोक इंजन थोड़ा सा बड़ा होगा इसलिए क्या होगा, महंगा होगा। हालांकि इसके कई रीजन हैं, लेकिन इस प्रस-, इस, इस अगर ऑप्शन के हिसाब से बात करें, ठीक है, अगर इस ऑप्शन की बात करें तो इस ऑप्शन के हिसाब से ये वाला रीजन सही है। वेल्डर ट्रेड थ्री भी भैया छह फरवरी से शुरू हो जाएगी ऐप पर। ठीक है भाई, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है आपका, अगला है टू स्ट्रोक इंजन में मिश्रण जाने के लिए क्या प्रयोग होता है, बताइए। अब मैं आपके सवाल जवाब लेना शुरू करूंगा। ठीक है, चलिए। हाँ भाई, ये सब दिन चलेगा, मंडे टू सैटरडे चलेगा, संडे का ऑफ रहेगा, Monday to Saturday daily seven P seven A M पर सात बजे से आपकी क्लास शुरू हो जाएगी। ठीक है भाई, चलिए। फिटर का क्लास दोस्त आज से ही चलेगा, आज से ही, लेकिन वो शाम को आठ बजे से चलेगा। ठीक है, और वो भी मंडे टू सैटरडे चलेगा। चलिए, हाँ भाई चलेगा दोस्त। चलिए अब जवाब देना शुरू करो भाई, अब बहुत आप लोग बकैती कर लिए कमेंट में। ठीक है, अब जवाब देना शुरू करिए कि टू स्ट्रोक इंजन में मिश्रण जाने के लिए क्या प्रयोग होता है, बताइए। टू स्ट्रोक इंजन में मिश्रण जाने के लिए क्या प्रयोग होगा? तो इनलेट वाला प्रयोग होगा क्या? आप कहोगे नहीं। इनलेट मैनिफोल्ड नहीं, एग्जॉस्ट पोर्ट नहीं, क्या प्रयोग होगा दोस्त? इनलेट पोर्ट का प्रयोग होगा। और यही से प्रश्न पूछा जाता है। प्रश्न क्या पूछा जाता है भाई? प्रश्न क्या पूछा जाएगा कि यहां पर प्रश्न ये पूछा जाता है, तो एक पॉइंट लिख लीजिए, टू स्ट्रोक इंजन में, टू स्ट्रोक इंजन में वाल्व के स्थान पर, वाल्व के स्थान पर क्या किया जाता है, वाल्व के स्थान पर पोर्ट का प्रयोग किया जाता है, या वाल्व के स्थान पर पोर्ट्स होते हैं, ऐसा भी लिख सकते हो, पोर्ट का प्रयोग किया जाता है, पोर्ट का प्रयोग किया जाता है। अगर मैं आपसे कहूं भाई कि पोर्ट जो होते हैं आपके टू स्ट्रोक इंजन में वो कितने होते हैं, जैसे कि अगर वाल्व की बात करें तो वाल्व किसमें होगा, ध्यान से समझो, यहां पे एक लिख भी लो, यहां पे जैसे लिखो two stroke engine, two stroke engine, two stroke engine में क्या होंगे दोस्त, पोर्ट्स होंगे, ठीक है, क्या होंगे, पोर्ट्स होंगे। और यहां पर फोर स्ट्रोक इंजन में क्या होंगे, फोर स्ट्रोक इंजन में हमारे वाल्व होंगे, फोर स्ट्रोक इंजन में क्या होंगे, वाल्व होंगे, ठीक है। अब देखो जो पोर्ट्स होंगे वो तीन तीन तरह के होते हैं। टू स्ट्रोक इंजन में जो पोर्ट्स प्रयोग होते हैं तीन तरह के। पहला आपका हो गया इनलेट, जो कि अभी आपने देखा इनलेट पोर्ट, ठीक है। दूसरा आपका क्या हो गया, दूसरा आपका हो गया एग्जॉस्ट पोर्ट, एग्जॉस्ट पोर्ट, और तीसरा आपका क्या हो गया, ट्रांसफर पोर्ट, ठीक है। तीसरा आपका क्या हो गया, ट्रांसफर पोर्ट, ठीक है। तो ये तीन पोर्ट होते हैं। और फोर स्ट्रोक इंजन में वाल्व होते हैं कौन कौन से, जैसे कि आपका हो गया इनलेट वाल्व, इनलेट वाल्व, और दूसरा क्या हो गया भाई, दूसरा हो गया एग्जॉस्ट वाल्व, एग्जॉस्ट वाल्व, ठीक है भाई। तो ये समझ में आया कि नहीं? डीजल थ्री की क्लास का टाइम भाई अभी एप्लीकेशन पर जो चलेगी सुबह दस बजे से चलेगी, ठीक है, बाद में क्लास दोनों टाइम हो जाएगी, ठीक है। तो ये चीज आप ध्यान रखिएगा। तो इनलेट पोर्ट हो गया। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं कि फोर स्ट्रोक इंजन में क्रैंकशाफ्ट के प्रत्येक चक्कर में प्राप्त होता है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, अब बच्चे रट्टा मारते हैं लेकिन समझ में नहीं आता कि भाई कैसे इसका आंसर पावर स्ट्रोक होगा, संपीड़न होगा, सक्शन होगा, सभी होगा। चलिए अच्छा, यहाँ पे ये प्रश्न मैं ऐसे ही सिंपल बता दे रहा हूं, ठीक है, लेकिन अभी जब रोटेशन आएगा आगे क्रैंकशाफ्ट का किसी प्रश्न में, तो क्रैंकशाफ्ट कितना डिग्री घूमता है एक स्ट्रोक में, वो सारा चीज हम लोग डिस्कस करेंगे। अभी तो देख लेते हैं। अब देखो यहां से ध्यान से, प्रश्न को गलत नहीं करना है भाई। टू स्ट्रोक इंजन के क्रैंकशाफ्ट के प्रत्येक चक्कर में क्या प्राप्त होता है। अब लड़का यहाँ पे तुरंत पावर स्ट्रोक मारता है, लेकिन ये क्या हो जाता है दोस्त, गलत हो जाता है, गलत हो जाता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे संपीड़न भी दिया है, सक्शन भी दिया है और ऑप्शन में डी दिया है, ये सभी। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? ऑप्शन डी आपका जो हो जाएगा, ये सभी आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अब आइए थोड़ा सा इसको देखते हैं, थोड़ा सा इसको देखते हैं, क्योंकि कोई जल्दी तो है नहीं यार कि भगा भगा के पढ़ा दूं, अभी आराम से पढ़ लेते हैं, बाद में जब एलपी का पेपर आ जाएगा तो मैं आपको जल्दी जल्दी प्रश्न रटवा दूंगा, लेकिन अभी समझो।
अब देखो जैसे कि यहां पर ये है, ठीक है, यहां पर ये सिलेंडर है। सिलेंडर के अंदर क्या होगा भाई, सिलेंडर के अंदर होगा पिस्टन। पिस्टन से हमारा क्या जुड़ा रहेगा, पिस्टन से हमारा कनेक्टिंग रॉड जुड़ा रहेगा। कनेक्टिंग रॉड से क्या जुड़ा रहेगा, क्रैंक पिन। क्रैंक पिन से क्या जुड़ा रहेगा, क्रैंक। और क्रैंक से क्या जुड़ा रहेगा, क्रैंक शाफ्ट। कुछ इसी तरीके से इंजन की संरचना होती है, आप लोगों को पता होगा, ठीक है। तो ये क्या है, ये आपकी क्रैंक पिन। अभी सारा कुछ मैं लिख देता हूं, ठीक है। चलिए पहले नॉमेनक्लेचर देख लेते हैं तब समझते हैं, ठीक है। ये आपकी क्या है भाई, ये आपका सिलेंडर है। सारा जब थियरी में आपको पढ़ा रहा हूँ तो वहां पे सबका मटेरियल भी बताऊंगा। ये आपका क्या है भाई, ये आपका पिस्टन है, ठीक है। ये ये आपका क्या है, ये आपका गजन पिन है। ये आपका क्या है, ये आपका कनेक्टिंग रॉड है, कनेक्टिंग रॉड, ठीक है। ये आपका क्या है, ये आपका क्रैंक पिन है, क्रैंक पिन। ये आपका क्या है, ये आपका क्रैंक है। और ये आपका क्या है, क्रैंक शाफ्ट। ये आपका क्या है भाई, ये आपका क्रैंक शाफ्ट। तो कुछ इतने कंपोनेंट अभी के लिए जानिए। अब देखिए क्या है, जब जब पिस्टन क्या है, ये आपका टीडीसी होता है, ये आपका बीडीसी होता है। जब पिस्टन टीडीसी से बीडीसी चलेगा तो हम लोग क्या करेंगे? अच्छा बताओ, पिस्टन ऊपर नीचे चल रहा है तो क्या हम इसका कहीं यूज कर सकते हैं किसी भी मशीनरी में? ठीक है, ठीक है, तो वही क्लास रहेगा सोनू कुमार, कुछ अलग नहीं रहेगा, थोड़ा बहुत चेंज रहेगा, बाकी वही रहेगा, ठीक है। अब देखिए क्या है कि टीडीसी से बीडीसी पर जाएगा पिस्टन हमारा, तो पिस्टन अच्छा बताओ ऊपर नीचे मोशन करता है, तो क्या हम हमारे यूज का कोई है ये ऊपर नीचे का मोशन? नहीं। हमारे लिए क्या है कि इस रेसिप्रोकेटिंग जो पिस्टन ऊपर नीचे गति करता है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, रेसिप्रोकेटिंग मोशन बोलते हैं, पश्चाग्र गति बोलते हैं। तो इस रेसिप्रोकेटिंग मोशन को रोटरी मोशन में हमको कन्वर्ट करना होता है। तो ये सारा कुछ अरेंजमेंट से हम इसको किसमें कन्वर्ट कर लेते हैं, रोटरी मोशन में। और जब रोटरी मोशन में कन्वर्ट करते हैं तो ये क्रैंक शाफ्ट कैसा घूमेगा, एक चक्कर घूमेगा, दो चक्कर घूमेगा, तीन चक्कर घूमेगा, यानी कि कैसा घूमेगा भाई, कुछ ऐसा ही तो घूमेगा। इस रेसिप्रोकेटिंग मोशन को जब हमने रोटरी घूमने वाले मोशन में कन्वर्ट किया तो कैसा घूमेगा, एक चक्कर, दो चक्कर, तीन चक्कर। अब जहां पे चक्कर की बात आ गई फिर वहां पे आपको डिग्री की भी बात आ जाएगी। किसकी बात आ जाएगी दोस्त, डिग्री की भी बात आ जाएगी। अब देखो जब पिस्टन टीडीसी से बीडीसी चलता है तो क्रैंक शाफ्ट कितना घूमता है, 180 डिग्री, ठीक है। यानी कि यहीं पर नोट लगा के लिख लो, नोट लगा के लिख लो दोस्त, दिख रहा है? हाँ दिख रहा है। यहीं पर नोट लगा के लिख लो कि पिस्टन के पिस्टन के एक स्ट्रोक में, एक स्ट्रोक में क्या होता है, क्रैंक शाफ्ट, क्रैंक शाफ्ट कितना घूमता है, 180 डिग्री घूमता है। क्रैंक शाफ्ट कितना घूमता है, 180 डिग्री। अब आपसे प्रश्न क्या पूछा, प्रश्न की तरफ लौटो। देखो कहा है कि टू स्ट्रोक इंजन में क्रैंक शाफ्ट के प्रत्येक चक्कर में क्या प्राप्त होता है। अब देखो मैंने अभी आपको बताया कि जब पिस्टन टू स्ट्रोक इंजन में, देखो ध्यान से समझो, भी बताया था ना, यहां देखो, यहां देखो बताया था, जब पिस्टन क्या है एक स्ट्रोक में बीडीसी से जब टीडीसी गया तो हमको क्या मिला, सक्शन प्लस कंप्रेशन मिला। और जब पिस्टन टीडीसी से बीडीसी आया तो हमको क्या मिला, पावर प्लस एग्जॉस्ट मिला, मिला कि नहीं। और एक स्ट्रोक में मैंने आपको बताया कितना, 180 डिग्री, एक स्ट्रोक में कितना क्रैंकशाफ्ट घूमा, 180 डिग्री, तो एक चक्कर में कितना घूमेगा, 360 डिग्री। यानी कि एक क्रैंकशाफ्ट के एक चक्कर घूमने में दो स्ट्रोक इंजन के दोनों, दो स्ट्रोक इंजन के दोनों जो स्ट्रोक हैं वो पूरे हो जाएंगे। तो भाई जब दो स्ट्रोक पूरा हो गया तो दो स्ट्रोक में तो सब हो गया ना, सक्शन भी हो गया, कंप्रेशन भी हो गया, पावर भी हो गया, एग्जॉस्ट हो गया। इसीलिए, इसीलिए जो हमारा ऑप्शन सही होगा यहां पर वो कौन सा सही होगा दोस्त, तो हमारा वो सही होगा ये सभी। क्यों? क्योंकि क्या कहा, क्रैंकशाफ्ट के प्रत्येक चक्कर में, अब जब क्रैंकशाफ्ट एक चक्कर घूम गया तो टू स्ट्रोक इंजन का क्या हो गया, दोनों स्ट्रोक पूरा हो गया। और जब दोनों स्ट्रोक पूरा हो गया तो उसके अंदर जो प्रोसेस है सक्शन कंप्रेशन पावर एग्जॉस्ट, वो सभी प्रोसेस तो हो जाएंगे। ऐसा थोड़ी है कि सक्शन होगा नहीं सिर्फ पावर हो जाएगा, नहीं, तो चारों होंगे, तो ये सभी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ठीक है, नहीं चलेगा दोस्त, नहीं चलेगा, तुम्हारा जवाब मैं कैसे दूं, कोई क्लास नहीं चलेगा, सारी क्लासेज अब यहीं चलेंगी। ठीक है भैया, ठीक है दोस्त, सारी क्लासेज अब यहीं चलेंगी। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला है, एक मोटरसाइकिल इंजन सिलेंडर के बॉटम पर फिन्स की अपेक्षा टॉप पर फिन्स कम क्यों होते हैं? ठीक है बताइए, टॉप पर फिन्स अधिक क्यों होते हैं? चलिए चलिए भाई, अब इधर ध्यान लगाइए, कोई डिस्टर्बेंस नहीं है। अब इधर ध्यान लगाइए कि एक मोटरसाइकिल इंजन सिलेंडर के, मोटरसाइकिल आप लोगों ने देखी होगी, बॉटम पर फिन्स की अपेक्षा टॉप पर फिन्स अधिक क्यों होते हैं? तो आइए इसका रीजन समझते हैं। अब देखिए क्या है, मान के चलिए ये आपका सिलेंडर है, ये आपका सिलेंडर है। अब यहां पर देखो कुछ इस तरीके से आपने देखा होगा फिन्स बने होते हैं, फिन्स इस तरीके से। तो ये क्या करते हैं, जो हवा टकराती है सिलेंडर से उसकी सतह का क्षेत्रफल बढ़ा देते हैं। यहां पर देखिए क्या होता है, ये जो फिन्स हैं, फिन्स हैं क्या करते हैं, हवा की सतह का, हवा की सतह का क्षेत्रफल, हवा की सतह का क्षेत्रफल बढ़ा देते हैं, ठीक है, जिससे इंजन क्या होता है, इंजन तेजी से ठंडा होता है। अब कैसे बढ़ा देते हैं ये समझो। देखो यहां पर क्या है भाई कि अगर, अगर क्या होगा, अगर आपका इतना ही सिलेंडर, ऐसे ही सिंपल प्लेन सिलेंडर बना दो तो इसका एरिया क्या होगा, इतना ही तो होगा, तो जो हवा टकराएगी वो इसी से टकराएगी, तो इंजन क्या होगा, धीरे कूल होगा। लेकिन अब इसके ऊपर आपने फिन्स बना दिया, देखो इसका जो एरिया है वो कितना ज्यादा बढ़ गया, जिससे इंजन की कूलिंग कैपेसिटी क्या होगी, बढ़ जाएगी। अगर आपने नहीं देखा होगा तो मोटरसाइकिल के ऊपर देखना, पतली पतली जो पत्तियां हैं वो बनी रहती हैं, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा कि एक मोटरसाइकिल इंडस्ट्री बॉटम पर फिन्स के अपेक्षा टॉप पर फिन्स लंबे होते हैं, क्योंकि क्योंकि जो टॉप पार्ट है वो सबसे अधिक गर्म होता है, ठीक है भाई। कैसे गर्म होता है, क्योंकि ये जो देखो पिस्टन जहां तक ऊपरी सीमा तक जाता है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, टीडीसी, टॉप डेड सेंटर। और उस टॉप डेड सेंटर के ऊपर और सिलेंडर के हेड के बीच जो खाली जगह रहती है इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, कंबस्टन चैम्बर, ठीक है, इंग्लिश में, या इसी को हिंदी में क्या बोलते हैं, दहन कक्ष, दहन कक्ष। और यहीं पर क्या होता है, ईंधन जलता है। तो जहां पर ईंधन जलेगा जाहिर सी बात है कि वहां गर्मी, गर्मी सबसे ज्यादा, उष्मा सबसे ज्यादा रहेगी, तो इसलिए ऊपर वाले पार्ट को कूलिंग की ज्यादा आवश्यकता होती है, इसलिए वहां पर फिन्स हम लोग क्या होते हैं, लंबे बना देते हैं, ठीक है भाई। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्न में से रिएक्टिव मफलर के लाभ क्या हैं, रिएक्टिव मफलर के लाभ क्या हैं, तो ऑप्शन नंबर डी आपका यहां पर सही हो जाएगा, उपरोक्त सभी। अब आइए समझते हैं थोड़ा सा मफलर को, ठीक है। बताइए भाई, अगर एक बार आपको क्लास अच्छी लग रही हो दोस्तों लाइक जरूर कर देना, ठीक है, क्योंकि जितना भी समझा सकता हूं प्रश्नों के माध्यम से सब समझा रहा हूं, ठीक है। चलिए तो अब देखिए मैं आपसे कहूं दोस्त कि बता दो मफलर, मफलर या साइलेंसर, मफलर या साइलेंसर। एक चीज और ध्यान रखिएगा कि इसका जो पीडीएफ है क्लास का वो हमारे एप्लीकेशन में भी आपको मिल जाएगा, ठीक है, एप्लीकेशन में मिल जाएगा। कहां पर जाना है आपको, जाना है आपको पीडीएफ, पीडीएफ क्लास नोट्स, ठीक है, पीडीएफ क्लास नोट्स इस वाले सेक्शन में एप्लीकेशन डाउनलोड करने के बाद रजिस्टर करिएगा, इस वाले सेक्शन में जाइएगा तो जो आज की क्लास की पीडीएफ है यही वाली बोर्ड वाली पीडीएफ पूरी विथ सॉल्यूशन ये आपको एप्लीकेशन पर हमारे मिल जाएगी भाई, ठीक है। चलिए तो मफलर या साइलेंसर की बात करें तो ये क्या काम करता है, क्या काम करता है, तो इंजन के शोर को कम करता है। शोर को क्या करता है, इंजन से जो आवाज आती है, साइलेंसर हटा दो देखो कि इंजन कितना आवाज करता है, तो ये क्या काम करता है, इंजन के शोर को कम करता है, ठीक है, अब देखिए कभी-कभी आपसे पूछता है इसके टाइप्स, कि इसके जो प्रकार हैं वो कौन-कौन से हैं। ठीक है, तो इसके प्रकार की बात करें यानी कि टाइप्स की बात करें, टाइप्स की बात करें तो कई तरह के होते हैं। मैं आपको लिख दे रहा हूं यहां पर, ये भी नाम याद कर लीजिए। बाकी जो इसका फंक्शन वगैरह है ये हम लोग आ, किसी क्लास में समझ रहे होंगे थ्योरी की। ठीक है, तो टाइप्स की बात करें तो जैसे कि हो गया आपका रिएक्टिव मफलर, रिएक्टिव जिसे हम लोग बोलते हैं, हम लोग हिंदी में बोलते हैं प्रतिक्रियाशील मफलर, रिएक्टिव मफलर, ये पहला हो गया आपका। दूसरा हो गया आपका एब्जॉर्प्टिव, दूसरा आपका हो गया एब्जॉर्प्टिव मफलर। ठीक है, तीसरा आपका क्या हो गया, तीसरा यही दोनों का कॉम्बिनेशन करके मिला दिया, reactive absorptive, reactive absorptive, reactive absorptive muffler. ठीक है, चौथा आपका क्या हो गया, चौथा हो गया दोस्त आपका इलेक्ट्रॉनिक मफलर, इलेक्ट्रॉनिक मफलर। ठीक है भाई, चलो हिंदी में भी लिख देता हूं, ये तो लड़का कहेगा कि इंग्लिश में ही लिख रहे हैं। असल में ये वर्ड ऐसे हैं दोस्तों कि इंग्लिश में लिखेंगे तो ज्यादा अच्छा लगेगा। ठीक है, अब रिएक्टिव जैसे हिंदी में लिखूंगा तो नहीं मजा देगा ना। ठीक है, पांचवा देख लो, पांचवा क्या है, जैसे कि अब इसको हिंदी में लिख रहा हूं तो wave cancellation, wave cancellation muffler, wave cancellation muffler. और छठा है आपका अनुनाद प्रकार का मफलर, अनुनाद, ठीक है, अनुनाद, इसे इंग्लिश में क्या बोलते हैं, रिजोनेंस, रिजोनेंस मफलर। ठीक है भाई, तो बताइए इतना आपको समझ में आया। तो शोर को कम करता है जो मफलर या साइलेंसर होता है, छह तरह का होता है, reactive, absorptive, reactive absorptive, electronic, wave cancellation और अनुनाद टाइप का मफलर। ठीक है भाई, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहां पे क्या हो जाएगा, रिएक्टिव मफलर के लाभ ये हैं कि भाई ये सभी चीजें में काम आता है, निम्न आवृत्ति पर उच्च प्रदर्शन करता है, हार्श अवस्था में उपयोगी होता है, अधिक इंसर्जन क्षय इसमें जो है मुश्किल से होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है आपका कि चैम्बर मफलर का दूसरा नाम क्या है। अभी जैसे मैंने आपको छह मफलर बताए, मेन वही है, लेकिन आपको लगे कि यार ये कहां से आ गया, चैम्बर मफलर तो बताया ही नहीं। तो जो रिएक्टिव मफलर होता है इसी को हम लोग क्या कहते हैं, चैम्बर मफलर के नाम से भी जानते हैं। तो जो रिएक्टिव मफलर है इसमें लिख लो, इसको किस नाम से जानते हैं, रिएक्टिव मफलर को चैम्बर मफलर भी कहते हैं। चैम्बर मफलर, मफलर तो समझ रहे हो ना भाई, नॉर्मल भाषा में, आम जीवन की भाषा में उसी को साइलेंसर बोलते हैं, लेकिन टेक्निकल भाषा में उसको क्या बोलते हैं, मफलर बोलते हैं, चैम्बर मफलर। तो रिएक्टिव मफलर का दूसरा नाम क्या है, चैम्बर मफलर। अगला देखिए क्या है, निम्न में से कौन सा कार्य इंजन एग्जॉस्ट प्रणाली का नहीं है, यानी कि which of the following is not a function of the engine exhaust system. Engine exhaust system का जो प्रणाली है उसमें कौन सा नहीं है, यानी कि निम्न में से कौन सा कार्य एग्जॉस्ट प्रणाली का नहीं है। अब जैसे कि इंजन के बारे में हम लोग पढ़ते हैं, चाहे diesel mechanic के में आप पढ़ो चाहे एमएमयू के बारे में पढ़ो, तो उसमें इंजन के कई तरह के सिस्टम होते हैं। जैसे कि एक कंस्ट्रक्शन हो गया, उसके बाद कूलिंग सिस्टम हो गया, इनटेक सिस्टम हो गया, एग्जॉस्ट सिस्टम हो गया, फ्यूल फीड सिस्टम हो गया, लुब्रिकेशन सिस्टम हो गया। तो ये सारे अलग-अलग सिस्टम के बारे में, चार्जिंग सिस्टम हो गया, स्टार्टिंग सिस्टम हो गया, इनका डिवाइडेशन अलग-अलग उसमें किया जाता है। तो इसी तरीके से पूछा है कि जो एग्जॉस्ट सिस्टम होता है इंजन का, उसका कार्य क्या नहीं है। तो पहला कार्य है कि एग्जॉस्ट प्रणाली को वायुमंडल में ले जाना, बहुत सही है। एग्जॉस्ट गैसों को वायुमंडल में ले जाना, ये तो सही है। शोर को कम करना, बिल्कुल, जो एग्जॉस्ट सिस्टम का एक पार्ट होता है मफलर, वो शोर को कम करता है। स्पार्क को बुझाना, अब स्पार्क यहां से ये मत समझिएगा कि स्पार्क प्लग को ही बुझा देगा, नहीं, यहां पर क्या है कि जब एग्जॉस्ट गैस बाहर जाती है तो उसके साथ कुछ स्पार्क भी निकलता है। कभी आपने शादी वादी में जो जनरेटर चलता है उसको रात में जब ध्यान से देखेंगे तो उससे चिंगारी निकलती है, स्पार्क निकलता है। तो उस स्पार्क को रोकना या बुझा देना ताकि वो बाहर न जाए वायुमंडल में, कहीं मान के चलो बाहर जा रहा है, आग लग गई, ठीक है, तो स्पार्क को बुझाना यहाँ पे लिखा है। लेकिन बेसिकली जो इसका मतलब है स्पार्क अरेस्ट करना, ठीक है, स्पार्क को बाहर जाने से रोकना, स्पार्क अरेस्ट, तो ये काम भी करता है। अब देखो इंजन सिलेंडर को ठंडा करता है क्या? इंजन सिलेंडर को क्या ठंडा करता है? नहीं, इंजन सिलेंडर को ठंडा करने का काम किसका होता है? इंजन सिलेंडर को ठंडा करने का काम इंजन कूलिंग सिस्टम का होता है। तो पूछा है एग्जॉस्ट प्रणाली का कार्य कौन सा नहीं है, तो भैया इंजन सिलेंडर को ठंडा करना इसका कार्य नहीं है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं कि स्वर अवशोषित करने वाले पदार्थों का प्रयोग किस मफलर में किया जाता है। अब नहीं समझ में आ रहा हिंदी में तो इंग्लिश में एक बार पढ़ो कि in which muffler are sound absorbing substance used, ठीक है, साउंड एब्जॉर्बिंग जो है, साउंड एब्जॉर्बिंग सबस्टेंस यूज्ड। तो मैंने अभी आपको क्या बताया, साउंड को एब्जॉर्ब कर रहा है, तो कौन सा मफलर बताया था? रिएक्टिव बताया था, फिर उसके बाद कौन सा बताया था? एब्जॉर्प्टिव मफलर बताया था। एब्जॉर्प्टिव मफलर उसके बाद बताया था ना, यानी कि सोखने वाला, अवशोषित करने वाला। तो ध्वनि को अवशोषित करने वाले पदार्थों का उपयोग किस मफलर में किया जाएगा? अवशोषक मफलर या अवशोषित मफलर, या इंग्लिश में क्या बोलते हैं, एब्जॉर्प्टिव मफलर में इसका उपयोग किया जाएगा। बताओ भाई समझे कि नहीं? ठीक है, चलो अब देखो, अगर थोड़ा सा और बता देता हूं, थोड़ा सा और बता देता हूं कि जो एब्जॉर्प्टिव मफलर है, एब्जॉर्प्टिव मफलर तीन तरह का मफलर तीन तरह के इसमें होते हैं। पहला है आपका स्ट्रेट फ्लो, स्ट्रेट फ्लो जिसे हिंदी में क्या बोलते हैं, सीधा प्रवाह, ठीक है, सीधा प्रवाह मफलर, ठीक है। इसी में एब्जॉर्प्टिव मफलर में दूसरा होता है रिवर्स फ्लो, रिवर्स फ्लो, ठीक है। और तीसरा होता है आपका बैफल प्लेट, तीसरा आपका क्या होता है, बैफल प्लेट। तो एब्जॉर्प्टिव मफलर अभी बताया था, उसमें भी ये तीन होते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अवशोषित मफलर में अगले प्रश्न की तरफ, निम्नलिखित में से कौन से मफलर के प्रकार हैं? देखो प्रश्न ऐसे ही पूछता है। अब देखो जो मैंने आपको कॉन्सेप्ट बताया उससे आप कितने प्रश्नों को कर पा रहे हो। देखो इलेक्ट्रॉनिक मफलर पूछा निम्नलिखित में से कौन सा मफलर का प्रकार है, तो इलेक्ट्रॉनिक मफलर भी बताया, रिएक्टिव मफलर, मफलर भी बताया और अवशोषित मफलर भी बताया। यानी कि मफलर के प्रकार कौन से हो जाएंगे भाई, ये सभी हो जाएंगे, ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। अब बताओ इसमें समझाने की आवश्यकता है, आप कहोगे नहीं। आगे बढ़ते हैं। तो जो बिना अभिक्रिया में भाग लिए अभिक्रिया की गति को घटा या बढ़ा देते हैं वो क्या कहलाते हैं दोस्त, तो वो कहलाते हैं उत्प्रेरक। ये तो कभी न कभी आपने किसमें पढ़ा होगा, केमिस्ट्री में पढ़ा होगा कि ऐसे पदार्थ, ऐसे सबस्टेंस जो क्या करते हैं, अभिक्रिया में भाग नहीं लेते लेकिन उसकी गति को क्या करते हैं, घटा या बढ़ा देते हैं, तो ऐसे पदार्थ क्या कहलाते हैं दोस्त, ऐसे पदार्थ कहलाते हैं उत्प्रेरक। अब आप कहोगे सर केमिस्ट्री क्यों पढ़ा रहे हैं, ठीक है, हम तो यहाँ diesel mechanic और एमएमई पढ़ने आए हैं। तो भैया ये diesel mechanic और एमएमई में ही आता है। एग्जॉस्ट सिस्टम का एक भाग होता है जिसे हम लोग कहते हैं कैटेलिटिक कन्वर्टर, ठीक है, कैटेलिटिक कन्वर्टर, ठीक है। अब कैटेलिटिक कन्वर्टर काम क्या करता है, तो आप लोगों ने अभी थोड़ा सा भी ब्रीफ दे रहा हूं, बाकी तो हम लोग धीरे धीरे पढ़ते रहेंगे। आप लोगों ने नाम सुना होगा ना, कभी ना कभी सुना होगा कि बी एस फोर अब जो हमारी गाड़ी रही बंद हो गई, अब बी एस फोर सस्ता मिलत रहा, बी एस फिर फाइव, फाइव आया ही नहीं, फिर बी एस सिक्स आया। इस समय जो हमारे वाहन आ रहे हैं वो कौन से आ रहे हैं, बी एस सिक्स आ रहे हैं, बी एस सिक्स इंजन के। तो बी एस सिक्स इंजन क्या है, सरकार जो नॉर्म्स लगाती है क्या है कि भैया ऐसे तो company B S six, B S eight, B S ten कुछ भी बना दे, वही है। उसमें क्या होना चाहिए, जैसे बी एस सिक्स है तो बी एस सिक्स में सरकार ने ये कहा कि भाई कैटेलिटिक कन्वर्टर उसमें इंस्टॉल होना चाहिए उसके एग्जॉस्ट सिस्टम में। अब कैटेलिटिक कन्वर्टर काम क्या करता है भाई बताओ, कैटेलिटिक कन्वर्टर काम क्या करेगा, तो ये करता है जो गैसें हैं, हानिकारक गैसें हैं, देखो यहां से ध्यान से समझो, हानिकारक गैसों को, हानिकारक गैसों को, ठीक है, यहां पे लिख लो ज्यादा, जो ज्यादा हानिकारक गैसें हैं, ज्यादा हानिकारक जो गैसें, धुआं निकल रहा है, स्मोक एग्जॉस्ट निकल रही है, ज्यादा हानिकारक गैसों को कम हानिकारक गैसों में बदलता है, कम हानिकारक गैसों में क्या करता है दोस्त, बदलता है, गैसों में बदलता है। तो यही है बी एस फोर और बी एस सिक्स और बी एस थ्री जो पहले आता था, उन सब में यही अंतर है। किसका अंतर है? कैटालिटिक कन्वर्टर का। चलो अब बताओ, ये भी बता दूं क्या बदलता कैसे है, ठीक है। चलो कंप्यूटर सॉफ्टवेयर पर क्लास चलेगा नहीं चलेगा ना सर जी? देखो यार, अगर नहीं चल रहा होगा तो वेबसाइट एक दो दिन में बन जाएगी, कंप्यूटर पर भी तुम क्लास देख पाओगे, एप्लीकेशन वाली जो क्लास है वो कंप्यूटर पर भी देख पाओगे, परेशान ना हो, ठीक है। चलिए चलेगा दोस्त, चलेगा मेरे दोस्त, चलेगा। छह तारीख से क्लास शुरू होनी, उसके पहले वेबसाइट आके आपको गूगल पर मिल जाएगा, वेबसाइट मिल जाएगा, उस पर सर्च करना, एप्लीकेशन वाली क्लास उस पर भी आपको मिल जाएगी, परेशान होने की आवश्यकता नहीं दोस्त, ठीक है। चलिए चलिए भाई, अब देखिए क्या है। हाँ, अब इसका देखो यार उत्तर कोई दे ही नहीं रहा, एक दो बच्चे दे रहे हैं, शैलेश दे रहे हैं, केतन परमार दे रहे हैं जो कि पुराने छात्र हैं, और बस बाकी सबका दिमाग जो है वो बकवास में है। कंप्यूटर सॉफ्टवेयर पर क्लास चलेगा भाई, एक डिटेल में बता दिया हूँ सब कुछ वीडियो में, ज्वाइन कर लो यार, क्यों परेशान हो रहे हो इतना, ठीक है। चलेगा, अगर नहीं चल रहा होगा तो नहीं चल रहा होगा तो भाई फोन करना, यहाँ पे नंबर भी नीचे नीचे स्लाइड हो रहा होगा, जो भी आपकी समस्या है वो सुनी जाएगी, उसका समाधान करने का पूरा प्रयास किया जाएगा, इतना परेशान ना हुआ करो यार, ठीक है। चलिए अब देखिए क्या है कि बता दूं क्या भाई कैसे कन्वर्ट करता है। जैसे कि देखो आपकी जो गैसेज हैं निकलती है क्या, सीओ निकलती है, टू सीओ। सीओ क्या है, कार्बन मोनोऑक्साइड है आपका। क्या है दोस्त, ये है आपका कार्बन मोनोऑक्साइड। सीओ क्या है, कार्बन मोनोऑक्साइड है। इससे क्या होता है दोस्त, ये सारी चीजें मैं शायद पढ़ा भी चुका हूं पहले। ब्लड कैंसर, इससे क्या होता है, ब्लड कैंसर। अच्छा बताओ, ब्लड कैंसर हो जाएगा तो कितने दिन चलोगे? ज्यादा से ज्यादा साल, दो साल, तीन साल डायलिसिस कराओगे, पांच साल चल जाओगे, ठीक है। तो मतलब ज्यादा दिन आप नहीं चल पाओगे, तो मर जाओगे। तो हमको क्या करना है, ये हमको इंतजाम करना है कि हम भाई इतनी जल्दी ना मरे, बाद में मरे, या हमारे आने वाले जो बच्चे हैं या जो हमारे आने वाली पीढ़ी है वो परेशान हो, हम परेशान ना हो। तो हमने क्या कर दिया, कैटालिटिक कन्वर्टर लगा दिया। अब कैटालिटिक कन्वर्टर ने क्या काम किया, इसमें O2 ऐड करके इसको क्या बना दिया दोस्त, टू सी ओ टू। अब आप कहोगे सर CO2 भी तो हानिकारक है, ग्लोबल वार्मिंग होगा। तो मैं भी कहां कह रहा हूं भाई कि उसको शुद्ध कर देगा, ऑक्सीजन निकालेगा। अधिक हानिकारक गैस जो कि सीओ हमारे लिए क्या थी, अधिक हानिकारक थी, उस अधिक हानिकारक गैस को कम हानिकारक गैस में बदल रहा है, यही है कैटालिटिक कन्वर्टर। अब मान के चलो सीओ अगर मात्रा में ज्यादा हो जाएगा वायुमंडल में, तो सीओ से व्हाइट ब्लड कार्पसल्स की मात्रा बढ़ जाएगी, डब्ल्यूबीसी की मात्रा बढ़ जाएगी और ब्लड कैंसर हो जाएगा। लेकिन अगर CO2 है बढ़ेगा तो CO2 धीरे धीरे बढ़ेगा, धीरे धीरे ग्लेशियर पिघलेगा, ठीक है, धरती का तापमान धीरे धीरे बढ़ेगा, ऐसे थोड़ी अचानक बढ़ जाएगा, इसमें 10 20 50 100 साल लगेगा।
तो ये क्या है, ये ज्यादा खतरनाक है भाई, पांच साल में मर जाओगे। और इसमें क्या है, CO2 बनता रहेगा बनता रहेगा, हो सकता है आपका जीवन निकल जाए, आपके आने वाली पीढ़ी जो सफर करेगी उससे, ठीक है। तो हमने क्या किया, CO को CO2 में कन्वर्ट कर दिया, किसकी सहायता से, कैटालिटिक कन्वर्टर की सहायता से, ठीक है। इसी तरीके से, इसी तरीके से जो हाइड्रोकार्बन है, हाइड्रोकार्बन है उसका कन्वर्जन होता है। जैसे कि देखो C X H two X plus two three X plus one by two O two, ठीक है। ये आपका हाइड्रोकार्बन, पूरा फार्मूला मत देखो, यहां पे देखो क्या है, ये कार्बन है और ये हाइड्रोजन है, ठीक है। हाइड्रोकार्बन है तो हाइड्रोकार्बन भी हमारे लिए खतरनाक है, तो इसको भी बदल देगा, किसमें बदल देगा, X C O two plus X plus one H two, यानी कि किसमें बदल देगा कैटालिटिक कन्वर्टर, कार्बन डाइऑक्साइड, और किसमें बदल देगा, जल में। तो ये हमारे लिए क्या है, कम हानिकारक हो जाएगा कंपैरिजन टू हाइड्रोकार्बन या कार्बन मोनोऑक्साइड। तो इस तरीके से हमारा क्या करता है, कैटालिटिक कन्वर्टर काम करता है। और जो, जो बिना अभिक्रिया में भाग लिया अभिक्रिया की गति को घटाया बढ़ा देते हैं, उत्प्रेरक कहते हैं। उत्प्रेरक का उपयोग किसमें किया जाएगा, कैटालिटिक कन्वर्टर में किया जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है आपका वेब कैंसिलेशन मफलर में एग्जॉस्ट गैस के गुजरने का रास्ता कितने भागों में बटा रहता है। तो वेब कैंसिलेशन मफलर में एग्जॉस्ट गैस के गुजरने का रास्ता दो भागों में बटा रहता है। कितने भागों में बटा रहता है भाई, दो भागों में बटा रहता है, ठीक है। चलिए अब डिटेल में पढ़ाऊंगा तो उसको बताऊंगा। दो भागों में बटा रहता है, तो इधर से भी एग्जॉस्ट गैस आई और इधर से भी आई, दोनों आपस में टकराई, तो दोनों क्या होगा, जो वेव है, वेव मतलब तरंग, दोनों तरंगे एक दूसरे को आपस में क्या कर देती हैं, निष्क्रिय कर देती हैं, काट देती हैं, जिससे जो शोर है वो कम हो जाता है, ठीक है। तो अभी के लिए आप इतना याद रखेंगे, वेब कैंसिलेशन मफलर में एग्जॉस्ट गैस के गुजरने का रास्ता कितने भागों में बटा रहता है, दो भागों में बटा रहता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है, एक इंजन को बंद गैराज में ऑपरेट नहीं करना चाहिए, क्योंकि अभी मैंने आपको बताया कि भाई बंद गैरेज में ऑपरेट करोगे तो एग्जॉस्ट गैस जो निकलती है जहरीली होती है, तो आप क्या करोगे, आपको नुकसान हो सकता है, उससे क्या हो सकता है, आपको नुकसान हो सकता है। तो एग्जॉस्ट गैस जहरीली होती है, इस वजह से एक इंजन को बंद गैरेज में ऑपरेट नहीं करना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे कुछ समझाना नहीं, इसका कोई रीजन खास है नहीं, अभी सारी चीजें मैं समझा चुका। अगला है, हीटर प्लग कहाँ फिट किए जाते हैं, ये प्रश्न आपके लिए इंपॉर्टेंट है। हाँ भाई गुड मॉर्निंग, ठीक है, चलिए चलिए, हाँ ए उत्तर दे रहे हैं, पिछले वाले प्रश्न का दे रहे हैं भाई कि इस वाले प्रश्न का, ठीक है। चलिए, हाँ ये पिछले वाले प्रश्न का उत्तर आपका सही है, बिल्कुल केतन परमार आपका उत्तर सही है, ठीक है। चलिए चलिए भाई, अब देखिए क्या है, हीटर प्लग कहाँ फिट किए जाते हैं। तो हीटर प्लग का देख, देखो प्रयोग जो ज्यादातर किया जाता है वो डीजल इंजन में किया जाता है, डीजल इंजन में। और डीजल इंजन हमारा कैसा इंजन है दोस्त? डीजल इंजन है हमारा संपीड़न प्रज्वलन, संपीड़न प्रज्वलन इंजन है। डीजल इंजन कैसा इंजन है? संपीड़न प्रज्वलन, यानी कि इसमें हवा को संपीड़ित करके उसका तापमान बढ़ाते हैं और उसके बाद उसकी सहायता से ईंधन को जलाते हैं, डीजल को जलाते हैं। लेकिन मान के चलो मौसम बहुत ठंडा हो गया या आप कश्मीर में चले गए घूमने, तो वहां पे क्या होता है कि हवा को जब सक्शन स्ट्रोक में हवा आई, फिर उसका संपीड़न किए, तो वो हवा उस टेम्परेचर पर पहुंच ही नहीं पा रही है कि डीजल को जला सके। तो हम क्या कर देते हैं, हम यहीं पर, यहीं पर देखो मान चलो हमारा ये सिलेंडर है, तो यहीं पर कंबस्टन चैम्बर में एक क्या लगा देते हैं दोस्त, एक लगा देते हैं हीटर प्लग, या इसका एक नाम और है, इसका एक नाम और कौन सा है, इसका एक नाम और है ग्लो प्लग, ठीक है, हीटर प्लग या ग्लो प्लग। तो अब क्या करते हैं, जैसे हमारा इंजन बहुत ठंडा हो गया है, डीजल इंजन स्टार्ट नहीं हो रहा है, तो ये हीटर प्लग किससे कनेक्टेड रहता है, बैटरी से कनेक्टेड रहता है। जब आप बैटरी से पावर देते हो इसको तो हीटर प्लग गर्म होता है, और जब हीटर प्लग गर्म होता है तो ये जो इंजन के आसपास के कंबस्टन चैम्बर है इसको भी गर्म कर देता है, और जब इसको गर्म कर देता है तो इंजन हमारा आसानी से स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। इंजन क्या होता है, आसानी से स्टार्ट हो जाता है। तो कहां पर लगा होता है, कंबस्टन चैम्बर। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं कि ऑटोमोटिव डीजल इंजन में संपीड़न अनुपात लगभग कितना होता है। ध्यान से प्रश्न को पढ़ेंगे कि प्रश्न क्या पूछ रहा है, कौन सा इंजन है, ऑटोमोबाइल का इंजन है, कैसा इंजन है, डीजल इंजन है, ठीक है। कैसा इंजन है दोस्त, डीजल इंजन है। तो डीजल इंजन में आपको बताना है कि जो संपीड़न अनुपात है वो कितना होता है। तो आप क्या बताओगे भाई कि डीजल इंजन का जो संपीड़न अनुपात है, अब देखो इन चारों ऑप्शन से बात करो तो क्या होगा, ट्वेंटी टू इस टू वन होगा। मैंने आपको बताया है कि जो पेट्रोल इंजन है, ठीक है भाई, जो पेट्रोल इंजन है उसका संपीड़न अनुपात कितना, पेट्रोल इंजन का संपीड़न अनुपात कितना, तो आपको हो गए छह से दस, ठीक है। मैं आपसे कहूं डीजल इंजन का कितना, डीजल इंजन का कितना भाई, तो आप कहोगे सोलह से चौबीस। अब ध्यान से समझना मेरी बात को। अब ये क्या है, एक रेंज में होता है। जैसे कि पेट्रोल इंजन का मैंने आपको बता दिया छह से दस, कहीं कहीं पर छह से बारह भी दिया हो सकता है, सात से बारह भी दिया हो सकता है। डीजल इंजन का जैसे मनाया सोलह से चौबीस, तो कहीं कहीं पर सोलह से पच्चीस भी दिया हो सकता है, छब्बीस भी दिया हो सकता है, पंद्रह से छब्बीस भी दिया हो सकता है, लेकिन मतलब आसपास इसी के होगा। तो अब देखो क्या है कि जैसे कि 16 से 24 है तो यहाँ पे देखो 22, 22 किसके बीच में आ रहा है, 16 से 24 के बीच में, तो यही वाला ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगर कोई दिक्कत, कोई समस्या हो, कोई चीज ना समझ में आ रही दोस्त तो पूछ लेना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला है दिए गए चित्र में जो इंगित भाग का नाम बताएं, ठीक है। फिगर आपको यहाँ पे दिख रहा है। अब ये जो ये पार्ट है इसका नाम पूछ रहा है। अब किसको इंगित किया है, एक देखो ये वाले पार्ट से ले गया है लाइन और एक ये वाले पार्ट से ले गया है लाइन। तो ये देखने में कैसा लग रहा है दोस्त, वाल्व ही तो है, वाल्व जैसा ही तो लग रहा है। तो यहाँ पर ये क्या है, वाल्व जैसा ही तो है दोस्त, वाल्व ही तो है। जैसे इनलेट वाल्व है और एग्जॉस्ट वाल्व है, तो इंगित भाग क्या है, इंगित भाग हमारा वाल्व हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। डीजल इंजन के सिलेंडर में संपीड़न के बाद का तापमान कितना होता है, यानी कि एक नॉर्मल रेंज आपसे पूछ रहा है, नॉर्मल टेम्परेचर पूछ रहा है कि भाई जो डीजल इंजन के सिलेंडर में अगर हम लोग संपीड़न, पहले सक्शन होगा, संपीड़न होगा यानी कि कंप्रेशन होगा, फिर पावर मिलेगी हमको और फिर क्या होगा, एग्जॉस्ट होगा। तो पूछ रहा है कि संपीड़न के बाद का जो तापमान होता है वो कितना होता है। तो इन सभी ऑप्शन के हिसाब से देखो, अब अगर यहाँ पे 300 मार दोगे, 300, तो देखो डीजल का जो प्रज्वलन तापमान होता है, स्वतः प्रज्वलन तापमान, वो कितना होता है, 280 डिग्री सेंटीग्रेड से 300 डिग्री सेंटीग्रेड होता है, ठीक है, 280 से 300 डिग्री सेंटीग्रेड। अब मान के चलो टेम्परेचर थोड़ा सा भी कम जनरेट हुआ तो क्या हमारा डीजल जल पाएगा? नहीं, 300 पे जलेगा और 300 ही आप टेम्परेचर जनरेट करा रहे हैं संपीड़न का। तो मान के चलो डीजल में कुछ अशुद्धि वगैरह मिली हुई है, उसका सेल्फ इग्निशन टेम्परेचर बढ़ गया, 310 हो गया, 320 हो गया, तो क्या डीजल हमारा जल पाएगा? तो आप कहोगे नहीं जल पाएगा, तो यानी कि यह ऑप्शन गलत हो जाएगा। 250 डीजल का सेल्फ इग्निशन टेम्परेचर 280 से 300 है और आप टेम्परेचर जो है संपीड़न के बाद जो उत्पन्न कर रहे हो वो 280 से कम है, तो क्या डीजल जलेगा? नहीं। 100 भी होगा, ये भी गलत होगा, यानी कि सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? बहुत सही भाई, आपका ऑप्शन सही है, शैलेश कुमार का उत्तर सही है, केतन परमार का उत्तर सही है, नीरो आलम अंसारी का उत्तर जो है सही है, मिस्टर मिरात आपका उत्तर गलत है दोस्त, 300 नहीं होगा। यहां पर क्या होगा? यहां पर होगा आपका 800 डिग्री सेंटीग्रेड। तो यहां पर ध्यान रखिएगा कि संपीड़न के बाद तापमान जो होता है, संपीड़न के बाद तापमान जो है वो कितना होता है, तो एक रेंज याद रखना 600 से 800, 600 से 800 डिग्री सेंटीग्रेड। ये जो रेंज है संपीड़न के बाद तापमान की, ये आप याद रखना। अब यहाँ पे 800 था तो 800 मार दिया, अगर 600 भी होता तो हम लोग मार सकते थे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, पेट्रोल का मुख्य संगठन क्या है? पेट्रोल का मुख्य संगठन क्या है दोस्त बताओ, बहुत ही सिंपल प्रश्न है, ठीक है। चलिए चलिए भाई, और एक बार जिन लोगों ने लाइक नहीं किया दोस्त, हाँ बिल्कुल भाई बिल्कुल, आज बोलते लफ्ज आज शाम से आठ बजे से फिटर की भी क्लास शुरू हो जाएगी, ठीक है। तो जो भी फिटर वाले बच्चे हैं जो कि डाउट में हैं वो आठ बजे भाई जुड़ जाना, आठ बजे हमारे साथ जुड़ जाना। आठ बजे से आज से फिटर की भी क्लास चलेगी और कोशिश करेंगे कि ये क्लास डेली चले। वैसे तो मंडे टू सैटरडे का प्लान है, तो मंडे टू सैटरडे ये क्लासेस जो है चलेंगी, ठीक है भाई। चलिए, तो यहाँ पर क्या होगा, बी उत्तर आ रहा है, नीरज राजपूत का उत्तर गलत है दोस्त, बिल्कुल गलत है, ठीक है। ये ऑप्शन पेट्रोल का मुख्य संगठन क्या है, ऑक्टेन होता है। जैसे कि एक तरह से संगठन मतलब समझ रहे गुण। जैसे कि मैं आपसे कहूं कि भाई आपका गुण क्या है, आपके अंदर मान के चलिए आप ईमानदारी से पढ़ाई करते हो, बहुत ही मेहनती हो, तो हम अगर आपको किसी के बारे में बताएंगे तो कैसे बताएंगे कि हाँ यार ये लड़का बहुत मेहनती। जैसे मैं किसी का नाम लेता हूँ, राहुल का नाम ले लेता हूँ, शैलेश का नाम ले लेता हूँ, तो मैं यही कहूंगा ना भाई कि ये लड़के क्या है, बहुत मेहनती हैं, बहुत ईमानदारी से पढ़ाई करते हैं। और कोई लड़का क्या है, पढ़ाई नहीं कर रहा है, इधर उधर कर रहा है, तो मैं कह रहा हूँ ये बेकार लड़का है, ये पढ़ाई नहीं करता, इसका सिलेक्शन नहीं होगा। तो गुण आप, मैं आपका क्या बता रहा हूँ, गुण बता रहा हूँ ना। सेम उसी तरीके से अगर पेट्रोल के गुण को बताना हो, पेट्रोल की क्वालिटी को बताना हो, तो हम लोग क्या करेंगे, ऑक्टेन नंबर में बताएंगे, ठीक है। नॉर्मल जो होता है ऑक्टेन नंबर वो पचासी से सत्तानवे तक का होता है, ठीक है। पेट्रोल जो मिलता है इंडिया में वो पचासी से सत्तानवे तक का होता है। इसमें फिर रेगुलर आ जाता है, रेगुलर वाला क्या होगा, पचासी से नवासी इस तरीके से हो जाएगा, पचासी से नवासी। ये देखो भाई ध्यान से समझना, ये आपको अलग अलग किताबों में अलग अलग वेबसाइट अलग अलग मिलेगा, ठीक है। तो इसको याद करने की जरूरत नहीं, बस इसे समझ लो। नवासी से नब्बे क्या होगा, मीडियम होगा। नवासी से नब्बे क्या होगा, मीडियम, मीडियम ग्रेड का फ्यूल होगा, जिसकी ऑक्टेन नंबर क्या रहेगी, नवासी से नब्बे रहेगी। और इसके बाद क्या होगा, नब्बे से चौरानवे या इक्यानवे से चौरानवे क्या रहेगा, इक्यानवे से चौरानवे आपका प्रीमियम रहेगा, प्रीमियम। तो ये होता है कुछ ऑक्टेन नंबर, पेट्रोल के गुण को जो है इसके द्वारा बताया जाता है, ठीक है भाई। चलिए, नाइन माइन आंसर वाज रॉन्ग, ठीक है, हाँ देखा नहीं यार शैलेश, तुम्हारा नाम ले लिया यार अच्छे अच्छे बच्चों में, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं दोस्त, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। अब देखिए जो बच्चे पीडीएफ का कर रहे हैं दोस्त, पीडीएफ इसकी आपको फ्री मिल जाएगी हमारे एप्लीकेशन पर, पीडीएफ जो है इसकी फ्री मिलेगी हमारे एप्लीकेशन पर मिल जाएगी। जब एप्लीकेशन डाउनलोड करके रजिस्ट्रेशन करेंगे, रजिस्ट्रेशन करेंगे, एप्लीकेशन का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो वहां से डाउनलोड कर लीजिएगा। वहां पे आपको एक सेक्शन मिलेगा पीडीएफ क्लास नोट्स, इस नाम से। तो इसमें आपको डेली भी जो भी क्लास होगी उसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी। जो डीजल वाला बच्चा रहेगा वो डीजल के अपना डाउनलोड कर लेगा और ये सॉल्व पीडीएफ मिलेगी, यही जो बोर्ड वाली पीडीएफ है जो सॉल्व है ये आपको मिल जाएगी। तो पीडीएफ के लिए आप परेशान मत होइए, ठीक है। चलिए आगे क्या है कि डीजल की गुणवत्ता को निरूपित करने वाले मानक का क्या नाम है। अब जैसे कि पेट्रोल के गुण को कौन बता रहा था, ऑक्टेन नंबर, उसी तरीके से डीजल के गुण को कौन बताएगा दोस्त, सीटेन नंबर। सीटेन नंबर कितनी होती है दोस्त, 45 से 55 तक। इंडिया में जो डीजल पाया जाता है उसकी सीटेन नंबर कहां से कहां तक पाई जाती है, 45 से 55 तक, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ध्यान से देखो यार, ये प्रश्न आपको में भी दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, दिख रहा होगा, ठीक है, स्पष्ट ठीक ठाक दिख रहा होगा। अब देखो तीन तरीकों से कैटालिटिक कन्वर्टर उत्सर्जन को कम कर सकते हैं, ध्यान से समझना। कैटालिटिक कन्वर्टर अभी बताया आपको। कैटालिटिक कन्वर्टर में बेसिकली जो हम लोग ये कोशिश करते हैं कि तीन पदार्थ हमारे ना निकले, या तीन पदार्थ को हम लोग दूसरे फॉर्म में निकालें, दूसरे कन्वर्ट करके निकालें, ताकि वो हमारे लिए क्या हो, कम हानिकारक हो। तो पहला क्या है, पहला है आपका सीओ। सीओ को कन्वर्ट करना बहुत जरूरी है। दूसरा आपका क्या है, एनओएक्स। एनओएक्स मतलब, एनओएक्स मतलब क्या है दोस्त, एनओएक्स मतलब है नाइट्रोजन के ऑक्साइड, नाइट्रोजन के ऑक्साइड, नाइट्रोजन के जो ऑक्साइड है, हम ये चाहते हैं कि हमारे नाइट्रोजन के ऑक्साइड ना निकलें। और तीसरा हम क्या चाहते हैं कि जो हमारा एचसी है, जो हाइड्रोकार्बन है, वो भी हमारा ना निकले। तो हम लोग क्या चाहते हैं कि कार्बन मोनोऑक्साइड ना निकले, नाइट्रोजन ऑक्साइड ना निकले और हाइड्रोकार्बन ना निकले। तो बताओ कौन से ऑप्शन में ये तीनों हैं? तो आप कहोगे सर इस वाले ऑप्शन में देखो कार्बन मोनोऑक्साइड भी है, नाइट्रोजन के ऑक्साइड है और हाइड्रोकार्बन भी आपका इसमें है। तो तीन तरीकों से कैटालिटिक कन्वर्टर उत्सर्जन को कम करते हैं। कौन सा तरीका हो जाएगा भाई? ये वाला तरीका आपका हो जाएगा। कौन सा तरीका हो जाएगा? ये वाला तरीका आपका हो जाएगा। तो बताइए यहां तक समझ में आया? अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं कि एसआई इंजन में हवा ईंधन का अनुपात कम होने से क्या होता है, इसका जल्दी से बताइए दोस्तों। ठीक है, सीओ और यूबीएचसी की वृद्धि होती है। एसआई इंजन में हवा ईंधन का अनुपात कम होने से क्या होगा? एनओएक्स की वृद्धि होगी? नहीं जी। सीओ और यूबीएचसी की वृद्धि होगी, कमी होगी? नहीं। क्या होगा? सीओ और यूबीएचसी की वृद्धि होगी। सीओ यानी कि कार्बन मोनोऑक्साइड, अगर हवा ईंधन का अनुपात कम हो गया, जैसे कि हवा आप कम दे रहे हो, ठीक है, इंजन को, तो जब हवा, अब से ध्यान से समझो, जो कार्बन मोनोऑक्साइड बनता है वो बनता ही कब है? वो हमारा बनता ही तब है जब ईंधन का क्या हो, अपूर्ण दहन हो। देखो ये प्रश्न पूछा भी गया है कि जब ईंधन का अपूर्ण दहन होता है, यानी कि incomplete combustion, incomplete, incomplete combustion, जब ईंधन का क्या हो, इनकम्प्लीट कंबस्टन हो तो क्या बनेगा, सीओ बनेगा। ये प्रश्न पूछा गया है। और जब क्या हो दोस्त, कंप्लीट कंबस्टन हो, कंप्लीट कंबस्टन, कंप्लीट कंबस्टन यानी कि क्या हो, पूर्ण दहन हो। जब पूर्ण दहन होता है तो हमारा क्या बनता है, तब हमारा बनता है CO2। तब हमारा क्या बनता है, CO2। ध्यान रखना ये बात को। तो जब हवा ईंधन का अनुपात कम हो जाएगा, यानी कि जब हवा कम दोगे तो ऑक्सीजन कम जाएगी, तो ईंधन का कैसा दहन होगा, अपूर्ण दहन होगा। तो अपूर्ण दहन होगा तो सीओ बनेगा ही, और साथ ही साथ क्या बनेगा, यूबीएचसी। यूबीएचसी का क्या मतलब है, यूबीएचसी का मतलब है अनबर्न्ट, अनबर्न्ट हाइड्रोकार्बन, यानी कि बिना जला हुआ हाइड्रोकार्बन, हाइड्रोकार्बन, अनबर्न हाइड्रोकार्बन, ये आपका हो जाएगा यूबीएससी का फुल फॉर्म। बताओ भाई समझ में आया कि नहीं। और अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। बहुत ही ये <laughs> अलग प्रश्न है कि भारत में पहला ट्रैक्टर किस कंपनी ने निर्मित किया था, बताइए भाई। फिटर का आज से आठ बजे शुरू हो जाएगा दोस्त, ठीक है। फिटर का हिंदी और इंग्लिश दोनों में क्लास होगा, बिल्कुल भाई दोनों में क्लास होगा। जो आपकी टाइप मैटर रहेगा वो हिंदी इंग्लिश दोनों में रहेगा, ठीक है। जो मैं लिखूंगा भी वो भी पूरा पूरा हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखने का प्रयास करूंगा। लेकिन दोस्त बोलूंगा तो हिंदी में ना, इतना बड़ा अंग्रेज तो हो नहीं कि अंग्रेजी में बोल के पूरा पढ़ा लूं। तो मैटर जो रहेगा टाइप्ड, जो भी हम लोग पेड क्लास ले रहे हैं उसमें जो मैटर टाइप रहेगा वो रहेगा हिंदी इंग्लिश दोनों में, उसके लिए परेशान मत होइए, ठीक है। तो अब देखिए भारत में पहला ट्रैक्टर किस कंपनी ने निर्मित किया था। फिटर का चालू करो, केला बोल रहे हैं फिटर का चालू करो, बोल रहा हूं भैया फिटर वाले बच्चे, फिटर ध्यान से समझ लो, फिटर एट पी एम पे क्लास चलेगी टुडे से, टुडे से यानी कि आज से, ठीक है मेरे दोस्त, मेरे भैया, मेरे मुन्ना, समझे, आज से आठ बजे फिटर की क्लास चलेगी। ऐ-, ऐसे ही एमसीक्यू विथ एक्सप्लेनेशन हम लोग वहां पर भी कर रहे होंगे। अब बताओ भैया समझ गए, ऐसा क्वेश्चन आया था डीआरडीओ में, बिल्कुल आएगा दोस्त, हम पढ़ाते भी तो वही हैं जो आए आपका, ठीक है, तो <laughs> आप उसके लिए परेशान मत हो, ठीक है। चलिए चलिए दोस्त, तो अब यहाँ पे क्या है, भारत में पहला ट्रैक्टर किस कंपनी ने निर्मित किया था, तो महिंद्रा, बहुत लोग को लग रहा होगा कि महिंद्रा है, लेकिन बहुत ही शानदार केला ने उत्तर दिया है डी, क्योंकि वो उनका ट्रेड है फिटर, ठीक है। तो बाकी यहाँ पर क्या होगा दोस्त, आयसर ने निर्मित किया था, ठीक है। किसने निर्मित किया था, आयसर ने निर्मित किया था। इसकी स्थापना कब हुई थी लिख लीजिए, इसकी जो स्थापना हुई थी आयसर की उन्नीस सौ छत्तीस में हुई थी, ठीक है। और इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर है दोस्त, हेडक्वार्टर इसका कहाँ पर है, जर्मनी में। हेडक्वार्टर कहाँ पर है? जर्मनी में है आयसर का हेडक्वार्टर। तो पहला ट्रैक्टर जो इंडिया में बनाया था वो महिंद्रा स्वराज ने नहीं बनाया था, और ये जो आयसर है, क्योंकि उस समय इतना डेवलप नहीं था भारत में, स्वराज महिंद्रा भी एक नाम है लेकिन अब हो गए हैं, पहले क्या थे, पहले नहीं थे, नहीं रहे होंगे या बहुत ही छोटे स्तर पर रहे होंगे। तो आयसर जो विदेशी कंपनी है, शायद बाद में इसका अधिग्रहण किसी इंडियन कंपनी ने कर लिया, उसकी मुझे जानकारी नहीं है, लेकिन इसका जो स्थापना हुई तो 1936 में, इसका हेडक्वार्टर जर्मनी में है। ठीक है भाई, तो बताइए आज की क्लास कैसी लगी? नहीं, 8 बजे भाई शाम को, 8 बजे पीएम को एएम कर दो ना सर। भाई हम भी इंसान हैं दोस्त, बीच में और भी क्लासेज अभी एप्लीकेशन पे 6 फरवरी से शुरू हो जाएंगी, तो दोस्त नहीं हो पाएगा, शाम को 8 बजे ही हम लोग फिटर वाली क्लास ले पाएंगे। ठीक है दोस्त, तो यही कहूंगा कि लास्ट में अगर वीडियो पसंद आई हो तो एक बार लाइक जरूर करिएगा, कमेंट भी करके बताइएगा कि भाई आपको क्लास समझ में आई कि नहीं। अपनी तरफ से पूरा प्रयास किया है कि क्वेश्चंस के माध्यम से विथ कंप्लीट एक्सप्लेनेशन आपको समझाया जाए। लास्ट में ही कहूंगा, बैच ज्वाइन करना चाहते हैं तो जुड़ जाइए, 1.5 से 2 महीने में कंप्लीट प्रिपरेशन हम आपकी करा देंगे, एकदम थियरी पढ़ा देंगे। और यहाँ पर आप एप्लीकेशन जो रिवीजन है, यहाँ पर आप एमसीक्यू की यूट्यूब पर प्रैक्टिस कर लेना। कंप्लीट ALP एकदम खलास, ALP में कुछ है नहीं दोस्त, कंप्लीट तैयारी आपकी हो जाएगी। ठीक है, और जो मोटर मैकेनिक के बच्चे हैं उनका भी है, मोटर मैकेनिक वाले भी ज्वाइन कर सकते हैं। फिटर मशीनिस्ट टर्नर के जो बच्चे सवाल पूछ रहे हैं उनका भी बैच शुरू हो चुका है, वो भी ज्वाइन कर सकते हैं। क्लासेस आपकी 6 फरवरी से शुरू होगी। ठीक है भाई, तो आज की क्लास में यहीं तक। उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आई होगी, पसंद आई तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। फिर मिलेंगे कल सुबह 7 बजे। दोस्त रजाई से निकल जाना, कल एक नए सेशन के साथ, नए प्रश्नों के एक श्रृंखला के साथ 7 बजे हम लोग फिर जुड़ रहे होंगे और 2023 में सिलेक्शन लेने के लिए अपनी जी जान लड़ा रहे होंगे। ठीक है भाई, तो मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में, तब तक आपका क्लास से जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।